और नमश्कार दोस्तों मैं मिलाक्षी अपनी आज की इस वीडियो में लेकिए हूँ यह डिजाइन यह जो डिजाइन है यह दो फदों का डिजाइन है और यह 4 लाइका डिजाइन है यह इसका प्रंट पार आगे से ऐसा दिखता है और पीछे से इसके लिए हमें दो दो के मल्टीपल के हिसाब से फंदे चाहिए और इसकी एक खासियत है इस डिजाइन की कि इसमें उल्टी स्लाई नहीं डलती सारे स्लाई सीधी ही डलेंगी ये जो है उस हिसाब से मैंने दो दो के मल्टीपल के हिसाब से मैंने 20 फंदे डाल रखे हैं पहली स्लाई हम बिलकुल सीधी भुनेंगे पहला फंदा बिना भुने उतारेंगे उसके बाद सारी स्लाई सीधी इस तरह से सारे फंदे हमने सीधे ही भुने हैं पूरी स्लाई हमारी सीधी ही जाएगी इस तरह से अब आगे हम अपनी दूसरी स्लाई पे दूसरी स्लाई में पहला फंदा उल्टा हम बिना भुने उतारेंगे उसके बाद उन आगे करके पूरी स्लाई ये भी हम सीधी भुनेंगे इस तरह से पूरी स्लाई सीधी मतलब इसमें हमारी एक भी स्लाई उल्टी नहीं हम बनाएंगे सारा स्वेटर जो है वो ये जो डिजाइन है वो ये सारे का सारा सीधी स्लाईयों का डिजाइन है ये होगी हमारी दूसरी स्लाई अब हम तीसरी स्लाई में क्या करेंगे पहला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे उसके बाद जो दूसरा फंदा है इसमें हमने क्या करना है ये जो हमारा ये उल्टा वाला फंदा है ये यहां से हम इस तरह से अपनी स्लाई अंदर लेंगे यह जो यह उल्टे वाला यह वाला फंदा है यहां से नीचे से हम लाईए इस तरह से अंदर लेंगे और यह फंदा सीधा बुनेंगे इस तरह से उसके बाद एक फंदा सीधा बिल्कुल सिंपल फिर अगला फंदा यह जो नीचे से यह उल्टा वाला फंदा है यह वाला इसके नीचे से हम जो है यह फंदा बुनेंगे तो हमने एक फंदा बिल्कुल इस तरह से सीधा बुनना है और दूसरा फंदा इस तरह से यह उल्टा वाला यह फंदा जो दिख रहा है इसके नीचे से यहां से ऐसे हम इसको बुनेंगे फिर एक फंदा सीधा सिंपल फिर एक फंदा नीचे से इस तरह से फिर एक फंदा सीधा फिर एक फंदा नीचे से फिर एक फंदा सिंपल सीधा फिर फंदा यह नीचे से तो इस तरह से हम अपनी डिजाइन यह जो स्लाइब है वो पूरी करेंगे एक बार हम simple सीधा बुनेंगे और दूसरा फंदा ये नीचे से, फंदे के नीचे से, ये फिर नीचे की तरफ से, ये simple सीधा और ये नीचे से, अब ये जो फंदा है हमारा last से पहला, ये बिलकुल simple बुना जा रहा है, इस तरह से, last वाला फंदा, सीधा, उल्टी स्लाई में क्या करेंगे हम, उल्टी स्लाई में ये जो है, पहला फंदा हम बिला बुने उतारेंगे, उसके बार, सारी स्लाई हम सीधी बुनेंगे, इस तरह से, पूरी स्लाई हमारी इस तरह से सीधी जाएगी अब आगे हम अपनी अगली स्लाई पर अब इस स्लाई में हम क्या करेंगे पिछली बार हमने जिस फंदे को सिंपल बुना था वो अब नीचे से बुनेंगे और जिस फंदे को हमने नीचे से बुना था उसको सिंपल बुनेंगे तो उस हिसाब से पहला फंदा हमारा विरा बुने उतारेंगे अब ये जो फंदा था इसके साथ का उसको हमने पिछली बार नीचे से बुना था तो इस बार इसको सिंपल इस तरह से बुनेंगे सीधा और अगला फंदा उसी तरह से ये इस तरह से रेते हो इस तरह से फिर एक फंदा सिंपल, फिर अगला फंदा इस तरा नीचा से लेते हुए, फिर सिंपल, फिर ये इस तरा नीचा से लेते हुए, फिर सिंपल, फिर ये नीचा से लेते हुए, फिर ये सिंपल, फिर ये नीचा से लेते हुए, फिर ये एक सिंपल, सीधा फंदा और नीचे से इसमें हमने एक भी फंदा उल्टा नहीं बुनना सारे फंदे जो है हमारे सीधे ही बुने जाएंगे चाहे स्लाई सीधी हो चाहे उल्टी इस तरह से तो इस तरह से एक बार जो है हमने पहला फंदा बिना बुने उतारके एक बार इसके साथ इसको जब स्टार्ट करना है स्लाई को इसको सिंपल बुनना है और एक बार इसको नीचे से फंदा लेते हुए बुनना है तो इसी तरह से जो है हम अपनी बुनाई जो है ये पूरी करेंगे यह जो मैंने इसमें डाल रखा है यह आप देखोगे यह जो है एक बार फंदा जो है सिंपल बुना जाएगा और एक बार वो नीचे से बुना जाएगा और यह जो है पूरा डिजाइन है यह सीधिस लाइक का ही डिजाइन है और अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आए लाइक शेयरा कमेंट करें और अगली वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें